स्वागत है आपका हमारे चैनल Indian Spices में। आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे का घर का बना पास्ता। अगर आप रोटी खाते खाते बोर हो चुके हैं तो उसी रोटी वाले आटे से आज हम ये पास्ता बनाएँगे। अगर आप डाइट पे हैं तो ये रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम इसे बिल्कुल हेल्दी तरीके से बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए गेहूँ का आटा। कभी-कभी जब हम रोटियाँ बनाते हैं तो हमारा डो बच जाता है, जिसे हम फ्रिज में रख देते हैं बाद में यूज़ करने के लिए। आप उस डो का बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं पास्ता बनाने के लिए। या फिर हमें चाहिए इसके लिए एक कप Wheat flour यानी गेहूँ का आटा। इसमें बस हमें पानी मिलाना है और इसका हम एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। जैसे कि आप रोटियों वाला आटा तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसा ही आटा हम लगा लेंगे। ये देखिए आटा हमारा लग चुका है। इसे पाँच मिनट तक कम से कम सेट होने के लिए रख देंगे। अब हमें बस थोड़ा फ्लावर डस्ट करना है और जैसे कि हम रोटियां बेलते हैं इसे बिल्कुल उसी तरह बेल लेंगे। बीच-बीच में सूखा आटा डस्ट करते जाएं ताकि रोटियां हमारी चिपके नहीं। इसे रोटियों जैसा ही पतला बेलना है। अब इसे पतले पतले स्ट्राइप्स में काट लेंगे। बिल्कुल इस तरह से हम कट कर लेंगे। अब इसे एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे ताकि ये एक दूसरे में चिपके नहीं। ये देखिए पास्ता हमारा तैयार हो चुका है। अब हमें इसे बस कुक करना है, जिसके लिए सबसे पहले हम पानी बॉईल करेंगे। इसमें जाएगा आधा छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच वेजिटेबल ऑयल। जैसे ही पानी बॉईल होने लगे हम इसमें डालेंगे हमारा पास्ता। इसे पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक करना है। पास्ता हमारा कुक हो चुका है। अब हम इसे छान लेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे ताकि इसके कुक होने का प्रोसेस रुक जाए और ये स्टिकी स्टिकी सा भी ना बने। अब हम पैन गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच वेजिटेबल ऑयल, साथ ही एक बड़ा चम्मच बटर।
जब बटर मेल्ट हो जाए, फिर इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच बारीक कटा लहसुन। जैसे ही लहसुन का कलर चेंज होने लगे, फिर हम इसमें डालेंगे तीन से चार हरी मिर्च। फिर हम इसमें डालेंगे वेजीज। मैंने यहाँ पर लिया है आधा शिमला मिर्च और आधा गाजर। इसे मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है। एक छोटे साइज़ का प्याज, इसके मैंने सारे पेटल्स निकाल लिए हैं इस तरह से। आप अपने पसंद की कोई भी वेजेस इसमें डाल सकते हैं। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा पक ना जाए। बस इसका थोड़ा सा कच्चापन दूर हो जाए तब तक ही भूनें, इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस, एक बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस। अगर आपके पास रेड चिली सॉस नहीं है तो आप ग्रीन चिली सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इसमें जाएगा एक बड़ा चम्मच विनेगर, एक चौथाई चम्मच से भी कम काले मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे टेस्ट के लिए, आधा बड़ा चम्मच शहद। अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप यहाँ पर एक छोटा चम्मच चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा दो बड़ा चम्मच पानी। इसे हमें हाई फ्लेम पर बस कुछ ही सेकंड्स के लिए भूनना है। अब इसमें जाएगा हमारा बॉईल किया हुआ पास्ता, नमक स्वाद अनुसार। ध्यान रहे कि नमक हमारे सॉस में भी पहले से था तो इसमें नमक ज़्यादा ऐड ना करें। इसे हमें हाई फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए भूनना है। ये देखिए हमारा पास्ता बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये टेस्ट में जितने डिलीशियस होते हैं उतने ही ज़्यादा ये हेल्दी भी है। साथ ही ये बच्चों के Lunchbox के लिए भी एक अच्छा सा ऑप्शन है। उन्हें ये बहुत पसंद आएंगे। अगर आपके बच्चे रोटी खाना पसंद नहीं करते तो आप ये पास्ता ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से थोड़ा सा ऑरिगेनो डालें जिससे इसका टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाएगा। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमें बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में ज़रूर शेयर करें। Thank you.